नमस्कार साथियों, Rajasthan institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत एवं अभिनंदन है। साथियों, काफ़ी अभ्यर्थियों के मेरे पास कॉल और मैसेज आ रहे हैं, इसलिए ये वीडियो उनके लिए ही लेकर आया हूँ। LAB ASSISTANT 2023 में चयनित अभ्यर्थी जिनका जो है रिजल्ट में नाम आ चुका है, रोल नंबर आ चुका है, तो उनके लिए जो है मैं आप बता देता हूँ आगे की प्रक्रिया क्या होने वाली है। तो यहाँ पर आपका परिणाम जारी हो चुका है। इसके बाद आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। आप सभी को यहाँ पर जो है उसके बाद आपको एक जो है अधीनस्थ बोर्ड की साइट पर एक लिंक खुलेगी। उस लिंक पर जो है आपको जिला चॉइस भरनी होगी। जिला चॉइस जो है बोर्ड खुद भरवाएगा, एक नोटिस निकालेगा, उसमें आपको सूचना देगा कि इतने तारीख से इतने तारीख तक आपकी जिला चॉइस भरी जा रही है। साइट का नाम बताएगा, उस साइट पर आपको जो है भर लेनी है। जिलों का जो है क्रम भरना होगा, उसमें फर्स्ट जिले, फर्स्ट नंबर पर जो भी जिला आप भरना चाहते हैं, जैसे पहले नंबर पर आप अलवर भरना चाहते हैं, दूसरे पर आप भरतपुर भरना चाहते हैं, तीसरे, ऐसे तैंतीस जो जिले होंगे, बत्तीस तैंतीस जिले देते हैं वो, उनको क्रम से आपसे वो भरवाएंगे ऐसे। तो वो उनके नाम आपको क्रम से सेलेक्ट करते जाना है, उसमें लिखे होते हैं, आपको सेलेक्ट करने हो केवल। उसके बाद क्या होगा, जिला चॉइस आप जैसे ही भर दोगे, उसके बाद कुछ दिनों बाद जो है, महीने बाद या बीस पंद्रह बीस दिन बाद आपकी जो है ज़िलों की लिस्ट डाली जाएगी। जिसको जो ज़िला अलॉट हुआ है उसकी लिस्ट डालेगा बोर्ड अलग से। उस समय मैं वीडियो डाल दूंगा। जो ज़िला आपको मिलेगा उसी ज़िले में आपको डेट दी जाएगी कि इतनी डेट को जो है आपको उस ज़िले में जाना होगा। या फिर उसमें मान लो लिस्ट आ जाती है और उसमें आपकी डेट नहीं दी जाती है, डेट के लिए अलग से भी वो नोटिस जारी कर सकते हैं कि इतनी डेट को ये रोल नंबर वाला अभ्यर्थी उस ज़िले में जा कर के काउंसलिंग कराना है इस स्थान पर, स्थान का नाम भी आपको दिया जाएगा। मान लो जैसे आप शिक्षा विभाग में सेलेक्ट होते हो तो जिला शिक्षा अधिकारी के कार्यालय में जाके आपके काउंसलिंग के लिए आपको बुलाया जाएगा। यदि आप कृषि आयुक्तालय में सेलेक्ट होते हो तो कृषि विभाग का जो भी जिस ज़िले में जो मुख्यालय होता है वहाँ पर बुलाया जाएगा। कॉलेज में सेलेक्ट होते हैं तो कॉलेज का जो भी मुख्यालय होगा, यूनिवर्सिटी होगी, वहाँ पर आपको बुलाया जाएगा। जिस स्थान पर आपको बुलाया जाएगा उसी स्थान को आपको जाना है। जैसे राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में आप सेलेक्ट होते हो तो जैसे जयपुर में है तो जयपुर में आपको बुलाया जा सकता है। जो जिला आपको मिलेगा उसी जिले के मुख्यालय पर आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। उस समय आपको ध्यान रखना है, काउंसलिंग के लिए जब भी जाओ तो आपको पूरे डॉक्यूमेंट्सों को साथ में लेकर जाना है। दो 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 कॉपी उनकी करके ले जानी है, दो डबल डबल फोटो कॉपी ले जानी है, अपने फोटो भी खुद के आपको साथ ले जाने हैं, ओरिजिनल दस्तावेज आपको ले जाने हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है क्योंकि वहाँ पर ओरिजिनल दस्तावेज चेक किए जाते हैं।
ये बात आपको विशेषकर वहाँ पर ध्यान रखनी होगी। आपके सभी सर्टिफिकेट आपको तैयार करवा लेने हैं और ये सर्टिफिकेट आपको तभी तैयार करवाने हैं जैसे कि पुलिस वेरिफिकेशन, धूम्रपान, धूम्रपान नहीं करने का, विवाहित है तो संतान संबंधी भी प्रमाण पत्र एक ही बन जाता है विवाहित का, उसी में संतानों के नाम लिख जाते हैं। स्वास्थ्य प्रमाण पत्र मतलब मेडिकल करवाना है आपको, उसी टाइम जब मैं बताऊंगा उसी टाइम करवाना होगा। चरित्र प्रमाण पत्र आपको स्कूल का, सरपंच का और राजपत्रित अधिकारी का आपको डबल डबल बनवा के ले जाना है, दो दो पर साइन करवा के और आपको ले जाना होगा। अब देखिए पुलिस वेरिफिकेशन की काफ़ी अभ्यर्थी मेरे से कॉल करके पूछ रहे हैं कि सर पुलिस वेरिफिकेशन कब करवानी है। पुलिस वेरिफिकेशन जो है आपकी तभी मानी जाएगी, पुलिस वेरिफिकेशन लगभग जैसे जिस दिन आप JOINING करो उससे लगभग पाँच सात दिन, सात दिन मैक्सिमम, पाँच सात दिन के अंदर की ही होनी चाहिए, सात दिन के अंदर की। तो ये आपको ध्यान रखना है। जब आपकी काउंसलिंग के लिए आपको बुलाया जाए तो उसी टाइम आप दो, एक दो दिन पहले ही जो है, दो या तीन, तीन दिन पहले आप डाल दें पुलिस वेरिफिकेशन के लिए, पाँच दिन पहले भी डाल सकते हो, पाँच सात दिन पहले। और उस टाइम मान लो आप जैसे सात दिन पहले आप पुलिस वेरिफिकेशन के लिए डालोगे तो उस टाइम आपके दो या तीन दिन लगते हैं उसमें, तीन दिन बाद आपकी जो है पुलिस वेरिफिकेशन हो जाती है। तीन दिन चार दिन लग जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो लगभग सात दिन पहले की होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, सेवन डेज एगो। तो सेवन डेज एगो की वहाँ पर जो है होनी चाहिए। साथ में आपका धूम्रपान का आप जो है अपनी तहसील में जाएं, वकील से संपर्क करें, अविवाहित का और धूम्रपान नहीं करने का ये प्रमाण पत्र आपको बना के वो दे देंगे, नोटरी करके वो दे देते हैं, उन्हीं का ये चलता है। वो पेन से लिख देते हैं उसमें कि किसी प्रकार का कोई जो है धूम्रपान नहीं करता है और आपकी इतनी संतान है, ऐसे ऐसे उसमें विवाहित का भी जो है अलग बना देगा वो, एक धूम्रपान का आपसे ले लेगा, जो भी पैसे उसको लेने हैं सौ दो सौ तीन सौ रुपये वो आपसे ले लेगा और आपको जो है बना देगा। पुलिस वेरिफिकेशन आपको जो है कहाँ करवानी है, सबसे पहले इसका एक फॉर्म आता है पुलिस वेरिफिकेशन का, वो आपको ई मित्र वाले से भरवा लेना है। भरवाने के बाद उसको प्रिंट आउट जो आपको निकाल के दे या फिर डायरेक्ट जो ई मित्र वाला होता है उसको फॉरवर्ड कर देता है पुलिस थाने में। आपका जो पुलिस थाना होता है आपकी तहसील में, उसमें उसको, उसमें इसको फॉरवर्ड कर देता है। वहाँ से ये फिर ज़िले में जाती है आपकी और आपकी चेकिंग की जाती है कि आपके ऊपर कोई मुकदमा तो दर्ज नहीं है। इस प्रकार पुलिस वेरिफिकेशन जब हो जाती है तो आपको ऑनलाइन साइट से जो है दो या तीन दिन बाद आप चेक करते रहें पुलिस विभाग की साइट को, और वहाँ से जो है आप डाउनलोड करवा सकते हैं ई मित्र वाले पर जाकर आपका पुलिस वेरिफिकेशन का सर्टिफिकेट जो है निकल जाएगा। उसके पश्चात जो है यहाँ पर स्वास्थ्य प्रमाण पत्र आपको जो है जिले लेवल का चाहिए, सी एम एच ओ, ये ध्यान रखना है आपको, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र सी एम एच ओ level का होना चाहिए। जिले में जो आपका बड़ा अस्पताल होता है वहाँ जा कर के आपको जो है मेडिकल करवाना होगा और वही जो है आपका स्वास्थ्य प्रमाण पत्र चलेगा। और किसी हॉस्पिटल में आप बनवा लेते हो तो नहीं चलेगा। जिले के किसी भी ज़िले में बनवा सकते हो, जो C M H O level का हॉस्पिटल होना चाहिए। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि मान लो आप अलवर ज़िले से हो तो अलवर के ही C M H O hospital से बनवाओ, किसी भी ज़िले के आप सी एम एच ओ hospital से बनवा सकते हो स्वास्थ्य प्रमाण पत्र।
लेकिन वो C M H O level का बड़ा हॉस्पिटल होना चाहिए। आपके ज़िले में वो एक ही होता है C M H O level का हॉस्पिटल। तो उससे आपको ये स्वास्थ्य प्रमाण पत्र का फॉर्म ले लेना है, वहीं से वो फॉर्म आ जाएगा, कहीं मिल जाएगा किसी भी दुकान पर। उस स्वास्थ्य प्रमाण पत्र में डॉक्टर साइन करता है, आपके चेकअप वगैरह करना है, होता है जो वो कर लेगा, और उसके पश्चात आपको जो है वो स्वास्थ्य प्रमाण पत्र दे देता है। आपको वही स्वास्थ्य प्रमाण पत्र ले जाना होगा। ये स्वास्थ्य प्रमाण पत्र और पुलिस वेरिफिकेशन, ये आपको ध्यान रखना है, ये केवल सात दिन तक के ही चलते हैं। आपकी जब JOINING होगी उससे सात दिन पहले तक के ही चलते हैं, सात दिन के अंदर के होने चाहिए। क्योंकि मान लो आपके ऊपर, मान लो आपने पंद्रह दिन पहले बनवा लिया और आपके ऊपर दस, पाँच, दो चार पाँच दिन बाद केस लग जाता है, तो इस वजह से वो पुलिस वेरिफिकेशन को केवल सात दिन पहले ही मांग, मांगते हैं, पाँच सात दिन पहले की ही मांगते हैं, जिससे कि किसी भी प्रकार की जो है कोई दिक्कत नहीं आए। तो पुलिस वेरिफिकेशन आपको ध्यान रखनी है। जब आप काउंसलिंग पर जाने के लिए नोटिस आ जाए, जैसे आपकी पूरा जिला चॉइस का रिजल्ट आ जाए और काउंसलिंग के लिए आपको डेट दे दें कि इतने से इतने तारीख को आपको बुलाना है, तो उस समय जो है आप अंदाजे से अनुमान लगा लें कि इतने दिन हो चुके हैं और इतने दिन बाद ये बन के आ जाएगा, दो चार दिन बाद, उस हिसाब से आपको देख लेना है। और सात दिन पहले का आपको विशेषकर ध्यान रखना, उस टाइम का पुलिस वेरिफिकेशन आपको छः सात दिन के अंदर का होना चाहिए। धूम्रपान का आपको बता ही दिया, सरपंच का आप बनवा सकते हो, सरपंच या पार्षद का भी बनवा सकते हो, राजपत्रित अधिकारियों का भी आप बनवा सकते हो, है ना, फर्स्ट ग्रेड डॉक्टर किसी से भी आप बना सक बनवा सकते हो, फर्स्ट ग्रेड लेवल का वो अधिकारी होना चाहिए। तो ये आपका जो है पूरी प्रोसेस है रिजल्ट से लेकर JOINING तक की। उसके बाद आपको कॉलेज में है तो कॉलेज में JOINING दे देंगे, स्कूल में है तो स्कूल में, क्योंकि JOINING के टाइम ही आपको पुलिस वेरिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। जो आपका संस्था प्रधान होता है वही उस पुलिस वेरिफिकेशन को चेक करता है, धूम्रपान, विवाहित, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण, इन सभी को चेक करता है। काउंसलिंग के समय जब आपको जिला मुख्यालय पर बुलाएंगे तो उस समय आपको जो है आपके ओरिजिनल दस्तावेजों की जांच की जाती है। इस वजह से आपको ध्यान रखना है, इन सभी सर्टिफिकेट को आपको बनवा लेना है और काउंसलिंग के साथ ही आपको उस समय साथ ले जाना है। काउंसलिंग के टाइम हो सकता है आपके जिला मुख्यालय पर भी इनको चेक करने लग जाएँ, तो इस वजह से आपको ध्यान रखना है कि ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके तैयार होने चाहिए। फोटोकॉपी आपको डबल डबल करवा के पहले से ही आपको हर सेट की रख लेनी है, हर आपकी मार्कशीट की आपको डबल डबल फोटोकॉपी करवा के रख लेनी है। आप जहाँ तक भी आप पढ़े हो, जो भी आपने ग्रेजुएशन करी है, पोस्ट ग्रेजुएशन, वो सभी की डिग्री आपको जुड़वा लेनी है अभी, बाद में जुड़वाने में फिर आपको दिक्कत आती है। इस वजह से आप आपकी सभी डिग्रियाँ काउंसलिंग के टाइम ही जुड़वा लें। वहाँ पर सभी मार्कशीटों को आपको साथ लेकर जाना है। अब जो है नए जो अभ्यर्थी तैयारी करने वाले हैं LAB ASSISTANT 2023 के बारे में, ये 2022-23 की भर्ती के बारे में मैंने बात करी है। अब मैं 2023 की बात करूंगा तो LAB ASSISTANT 2023 वाली जो भर्ती है वो उसकी विज्ञप्ति जल्द जारी होने वाली है। कोर्स की मैं बात करूं तो कोर्स की फ़ीस मैं रखने वाला हूं ओनली ग्यारह सौ रुपये और आपको डिजिटल बोर्ड पर स्टडी करवाई जाएगी। इस वजह से थोड़ी मैंने जो है फ़ीस आपकी यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये रखी है, वरना मैं हज़ार रुपये के आसपास ही आपकी फ़ीस जो है रखता, लेकिन ग्यारह सौ रुपये डिजिटल बोर्ड पर आपको स्टडी करवाई जाएगी। एकदम आपको जो है अच्छे तरीके से पूरे मैटर के साथ। अब की बार भी मेरे सैकड़ों अभ्यर्थी जो है सेलेक्ट हो रहे हैं और नई भर्ती में आपको जो है इससे भी डबल सेलेक्ट होने को देखने को यहाँ पर मिलेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। वीडियोज़ की मैं बात करूँ तो कल आपको जो है समझा दिया जाएगा डिजिटल बोर्ड पर ही कि क्या-क्या जो है आपकी उसमें जो है आपको मिलेगा। जैसे कि रिकॉर्डेड क्लासेज आपको मिलेंगी ऐप में। Rajasthan institute ऐप को आपको डाउनलोड करना होगा। Rajasthan institute मेरी ऐप है, उसको आपको जो है डाउनलोड कर लेना है। प्ले स्टोर पर आपको जो है वो मिल जाएगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। ऐप में वीडियोज़ में डालने लग जाऊंगा, बहुत जल्द ही आपको वीडियोज़ मिलने लग जाएंगे। सत्ताईस तारीख को जो है आपको फर्स्ट वीडियो मिलने के जो है पूरे चांस है। फर्स्ट सत्ताईस तारीख को ही आपका कोर्स जो है शाम तक मैं लॉन्च करने की कोशिश करूंगा। सत्ताईस तारीख को आपका कोर्स लॉन्च हो जाएगा। सत्ताईस को शाम तक आपका जो है वीडियो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं ऐप से और रेगुलर वीडियोज आपको मिलते रहेंगे। और भी अपने साथी जो हैं, अपना छोटा भाई, बड़ा भाई, आपके परिवार के, तो सभी साथियों को ज़रूर बताएं हमारे चैनल के बारे में, जिससे कि उनको भी इसका लाभ मिल सके। जो भी अभ्यर्थी LAB ASSISTANT की तैयारी कर रहे हैं उनको आप वीडियो को ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उन सभी अभ्यर्थियों को भी जो है इसके बारे में जानकारी मिल सके। और जो है Rajasthan institute चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।